Hello everyone, welcome back to Tayari Online. मैं हूं सुधा। आज के वीडियो में हम जानेंगे 15 March 2021 के Daily Current Affairs एमसीक्यू के बारे में और साथ ही जानेंगे उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को आप एंड तक देखें, बीच में स्किप बिल्कुल ना करें। वीडियो में बताए जाने वाले सभी क्वेश्चंस लेटेस्ट हैं। Gk current affairs and latest updates के लिए Tayari Online को सब्सक्राइब करें। आप हमसे इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और साथ ही अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन करें। तो चलिए देर न करते हुए देखते हैं पहला प्रश्न। तो देखिए पहला प्रश्न हमारा है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत श्री मोहम्मद गौस शुक्रे कमल को एक अतिरिक्त न्यायाधीश नियुक्त किया है? तो देखिए राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने संविधान के अनुच्छेद 224 के अंतर्गत श्री मोहम्मद गौस शुक्रे कमल को एक अतिरिक्त न्यायाधीश नियुक्त किया है। और देखिए यह किया गया है सुप्रीम कोर्ट की सिफारिश को दो साल तक लंबित रखने के बाद 12 मार्च को केंद्र सरकार ने कर्नाटक हाईकोर्ट के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में किसे चुना है? मोहम्मद गौस शुक्रे को चुना है या कह सकते हैं नियुक्त किया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए, हमारे देश के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने संविधान के अनुच्छेद 224 के खंड एक के तहत श्री मोहम्मद गौस शुक्रे कमाल को कर्नाटक उच्च न्यायालय का अतिरिक्त न्यायाधीश नियुक्त किया है। उन्होंने 23 वर्षों से अधिक समय से कर्नाटक उच्च न्यायालय तथा बेंगलुरु के अधीनस्थ न्यायालय में प्रैक्टिस की है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, डॉक्टर हर्षवर्धन ने हाल ही में किस अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था में कई सुविधाओं का उद्घाटन किया है? तो देखिए यह उद्घाटन जो है वह किया गया है AIIMS Bhopal. Option number D इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब आपको एम्स भोपाल के बारे में बता दिया जाए तो भोपाल में स्थापित एक सार्वजनिक आयुर्विज्ञान शोध विश्वविद्यालय है यह। इम्पोर्टेंट फैक्ट्स देखिए, केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने हाल ही में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान भोपाल में कई सुविधाओं का उद्घाटन किया। साथ ही प्रशासनिक ब्लॉक की आधारशिला रखी और एम्स भोपाल के सभागार को समुदाय को समर्पित किया। तो ये था इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। अब भोपाल एम्स के बारे में जान लेते हैं। तो भोपाल एम्स की स्थापना की गई थी 2012 में। कब की गई थी? 2012 में की गई। इसके अध्यक्ष हैं वाई के गुप्ता। कौन है? वाई के गुप्ता जो हैं वह इसके अध्यक्ष हैं और इसके निदेशक हैं सरमन सिंह। यह ध्यान रखना है, सरमन सिंह जो हैं वह भोपाल एम्स के निदेशक हैं। भोपाल एम्स कहाँ है? तो देखिए भोपाल एम्स जो है वह मध्य प्रदेश के साकेत नगर में है। कहाँ है? साकेत नगर में स्थित है, यह भी याद रखें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में क्वाड नेताओं का कौन सा शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है? तो देखिए, क्वाड नेताओं का यह पहला शिखर सम्मेलन है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब आपको क्वाड का फुल फॉर्म बता दिया जाए तो क्वाड का फुल फॉर्म है क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल it means चतुर्भुज, सिक्योरिटी डायलॉग। ये हो गया क्वाड का full form, quadrilateral security dialogue, चतुर्भुज सुरक्षा संवाद। हिंदी में इसे क्या कहते हैं? चतुर्भुज सुरक्षा संवाद, आप ध्यान रखें। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, हाल ही में क्वाड नेताओं का पहला शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है जिसमें एक आभासी मोड हुआ है। इस सम्मेलन में जापान के प्रधानमंत्री योशिहिडे सुगा, संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन और भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने नेताओं के साथ इस चर्चा में भाग लिया है। चलिए क्वाड से रिलेटेड और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता दिया जाए ताकि जो भी क्वेश्चंस क्वाड से रिलेटेड पूछा जाए तो आप उसका आंसर दे पाएँ। सबसे पहले हम यहाँ जानेंगे कि क्वाड की स्थापना कब की गई। तो देखिए, क्वाड की स्थापना की गई थी 2007 में। कब की गई? 2007 में की गई थी। और यह क्या है? तो देखिए, क्वाड जो है अंतर सरकारी सुरक्षा मंच है। क्या है? अंतर सरकारी सुरक्षा मंच है क्वाड। क्वाड के वो चार सदस्य देश कौन-कौन से हैं? तो देखिए, क्वाड के वो चार सदस्य देश हैं ऑस्ट्रेलिया, भारत, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने आज़ादी के कितने वर्ष पूरे होने पर गुजरात में आज़ादी का अमृत महोत्सव वेबसाइट लॉन्च किया है? तो देखिए, गुजरात में आज़ादी का 75 वर्ष पूरे होने पर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अमृत महोत्सव वेबसाइट लॉन्च किया है। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने पर गुजरात में आज़ादी का अमृत महोत्सव वेबसाइट लॉन्च किया है। साथ ही अहमदाबाद गुजरात में साबरमती आश्रम से पद यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस पद यात्रा के तहत इक्यासी पद यात्राएं आयोजित की जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश के अरबपति और सांसद ओलिवियर डसाल्ट की हाल ही में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मौत हो गई? तो देखिए, ओलिवियर डसाल्ट जो हैं वह फ्रांस देश के थे। कहाँ के थे? तो यह फ्रांस देश के अरबपति थे। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, फ्रांस के अरबपति और सांसद ओलिवियर डसाल्ट की हाल ही में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मौत हो गया। उनकी उम्र उनहत्तर वर्ष थी। उनके निधन पर फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रोन ने डसाल्ट को अपनी श्रद्धांजलि दी। चलिए हम फ्रांस के बारे में जान लें तो फ्रांस की राजधानी है पेरिस। फ्रांस में बोले जाने वाली भाषा है फ्रांसीसी। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन।
फ्रांस के प्रधानमंत्री एडवर्ड फिलिप हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भोपाल में देश भर के कारीगरों तथा शिल्पकारों के स्वदेशी उत्पादों के 27वें हुनर आर्ट का उद्घाटन किया है? तो देखिए, इस हुनर आर्ट का उद्घाटन जो है वह किया गया है शिवराज सिंह चौहान के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने हाल ही में केंद्रीय अल्पसंख्यक कार्य मंत्री श्री मुख्तार अब्बास नकवी की उपस्थिति में मध्य प्रदेश के भोपाल में देश भर के कारीगरों तथा शिल्पकारों के स्वदेशी उत्पादों के 27वें हुनर आर्ट का उद्घाटन किया है। यह कारीगरों एवं शिल्पकारों के लिए रोजगार एवं सशक्तिकरण का एक मंच साबित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तानी सिंगर और एक्ट्रेस मीसा शफ़ी को आपराधिक मानहानि केस में कितने वर्ष की जेल की सजा हुई? तो देखिए, इन्हें तीन वर्ष की जेल की सजा हुई है। इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखें तो यहाँ देखिए, पाकिस्तानी सिंगर और एक्ट्रेस मीशा शफ़ी को हाल ही में आपराधिक मानहानि केस में तीन वर्ष की जेल की सजा हुई है। उन्होंने पाकिस्तानी पॉप स्टार अली जफर पर सेक्सुअल हैरेसमेंट का आरोप लगाया था। साथ ही मीशा ने सिस्टम पर धांधली करने का भी आरोप लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्विट्जरलैंड के बाद किस देश ने हाल ही में बुर्का पहनने पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो देखिए, हाल ही में अभी स्विट्जरलैंड ने बुर्का पहनने पर रोक लगाया था और अब श्रीलंका ने बुर्का पहनने पर रोक लगा दिया है। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए। स्विट्जरलैंड के बाद श्रीलंका ने हाल ही में बुर्का पहनने पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। साथ ही श्रीलंका ने देश भर में एक हज़ार से ज़्यादा इस्लामिक स्कूलों को भी बंद करने की तैयारी कर ली है। पब्लिक सिक्योरिटी मंत्री शरत वीरसेकरा ने कहा कि राष्ट्रीय सुरक्षा के लिहाज से बुर्का पहनने पर बैन लगाया गया है। तो देखिए, बुर्का पहनने पर बैन क्यों लगाया गया है? तो यह लगाया गया है राष्ट्रीय सुरक्षा के लिहाज से। चलिए हम श्रीलंका के बारे में जान लें तो श्रीलंका की राजधानी है श्री जयवर्धनेपुरा कोटे। यह नाम जो है वह वर्तमान में दिया गया है। पहले श्रीलंका की राजधानी कोलंबो थी। सबसे बड़ा शहर कोलंबो है। राष्ट्रपति हैं गोटाबाया राजपक्षे और वहाँ बोले जाने वाली दो भाषाएं हैं, सिंहला और तमिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यात्रा के दौरान त्वरित शिकायत निवारण और पूछताछ के लिए रेलवे ने अपनी सभी हेल्पलाइनों को एक ही हेल्पलाइन नंबर में बदल दिया है। नया हेल्पलाइन नंबर कौन सा है? तो देखिए, नया हेल्पलाइन नंबर है एक सौ उनचालीस, वन थ्री नाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने महिला उद्यमियों की मदद के लिए सलाह कार्यक्रम स्मार्ट अप उन्नति लॉन्च किया है? तो देखिए, स्मार्ट अप उन्नति जो है यह लॉन्च किया गया है एच डी एफ सी बैंक के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। किसके द्वारा किया गया है? H D F C bank के द्वारा किया गया है। क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखिए। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर एच डी एफ सी बैंक ने महिला नेताओं द्वारा महिला उद्यमियों को सलाह देने के लिए एक समर्पित कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है और इस कार्यक्रम के दौरान तीन हज़ार से अधिक महिला उद्यमियों को लक्षित किया जाएगा। चलिए हम H D F C bank के बारे में जान लें तो H D F C bank का मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। एच डी एफ सी बैंक के एम डी और सी ई ओ हैं शशिधर जगदीशन। कौन है? तो शशिधर जगदीशन हैं एच डी एफ सी बैंक के एम डी और सी ई ओ। H D F C bank का टैगलाइन है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड. तो ये आप ध्यान रखें कि एच डी एफ सी बैंक का टैगलाइन जो है वह है we understand your world. Daily current affairs MCQ का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो में बताए जाने वाले सभी क्वेश्चंस लेटेस्ट और इम्पॉर्टेंट हैं जो आपके आने वाले एग्जाम्स में अवश्य पूछे जाएंगे। अगर आप हमारा सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें। और आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। मिलते हैं नए दिन नए प्रश्नों के साथ। आप सभी का धन्यवाद।